जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel web study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि आपको पता है, हम Mensuration पढ़ा रहे हैं। Mensuration के हमने 2D के जितने भी फॉर्मूले हैं टोटल करा दिए हैं। आज हम 3D के कराएंगे, ठीक है जी। आगे कराने से पहले मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों। तो देखो आगे जो हम आज क्या कराएंगे, Mensuration में हम 3D के फॉर्मूले कराएंगे, ठीक है भाइयों। ठीक है दोस्तों, 3D में सबसे पहले हम क्या बताएंगे, घनाभ। घनाभ यानी कोबोइड क्या होता है हमारा, घनाभ छह आयताकार आकृतियों से मिलकर बना होता है, ठीक है जी। छह आकृतियों से मिलकर, आयताकार छह आकृतियों से मिलकर बना होता है और सभी भुजाएं या छोर 90 डिग्री के कोण पर मिलती है, ठीक है जी। और विपरीत भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है। देखो जैसे ये क्या हो गया हमारा, एक घनाभ हो गया, ठीक है जी, घनाभ। अब छह आयताकार आकृति कौन कौन सी बैठेगी, देखो एक तो ये होगी ए बी सी और डी, ठीक है जी। एक ये मान लिया हमने, एक ये होगी हमारी ये वाली एक आयताकार, दो, एक ऐसी ये वाली होगी तीन, ठीक जी, एक दो तीन। और इसी प्रकार एक जो जो हमें सामने वाला हिस्सा है इसके पीछे वाला हो जाएगा, वो हो जाएगी हमारी मान लें चार हो गई, ठीक है जी। उसके बाद एक ऊपर वाला पाँच और एक ये नीचे वाला छः, तो टोटल कितनी आयताकार आकृति होगी इसकी, छः, ठीक है जी। ये इसकी छह आयताकार आकृति से मिलकर बना होगा और जो ये एक दूसरे को जो भुजाएं काट रही है हमेशा 90 डिग्री पर काटेगी, ठीक है जी। तो इसके जो फॉर्मूले बनते हैं वो देखो, सबसे पहले आता है घनाभ का आयतन। घनाभ का यानी आयतन यानी वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, घन इकाई। एल क्या है हमारी लंबाई है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, एल हो गई हमारी लंबाई, ठीक है जी, ये हो गई हमारी लंबाई, बी हो गई हमारी चौड़ाई और एच हो गई हमारी ऊंचाई, ठीक है दोस्तों। तो आयतन क्या होगा घनाभ का, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, ठीक है जी। दूसरा फॉर्मूला आता है इसका कुल संपूर्ण क्षेत्रफल, यानी कि पूरे घनाभ का संपूर्ण क्षेत्रफल निकालना हो तो क्या होगा उसका, two into L plus B, L into B plus B into H plus L into H, वर्ग इकाई यानी लंबाई गुना चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई प्लस लंबाई गुना ऊंचाई, ठीक है जी। और तीसरा जो फॉर्मूला बनता आकृति का विकर्ण, यानी कि जो इसमें विकर्ण क्या क्या विकर्ण है, एक तो हो गया हमारा ए सी, ये वाला हो जाएगा, हमें मैं यहाँ से यहाँ से विकर्ण डाल लूँ, ठीक है जी, बी डी, उसके बाद में जी हो जाएगा, जी और ई, ठीक है जी। फिर हो जाएगा हमारा एफ और एच, एफ एच, ठीक है जी। तो ये हमारा क्या होगा, विकर्ण क्या होता है, under root L square plus H square, ठीक है दोस्तों। जैसे मैं एक आकृति कोई सी भी, जैसे मैंने ये वाले उठाया ए बी, ये वाली एक आयताकार आकृति उठा ली मैंने, ए बी सी और डी, ठीक है जी। अगर मुझे इसका विकर्ण निकालना हो, ये एल हो गई, ये हो गई एच, ठीक है जी, हाइट यानी तो इसका विकर्ण क्या होगा हमारा, ए सी बराबर क्या आ जाएगा हमारा, under root L square plus H square, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से हम विकर्ण निकाल लेते हैं। आगे देखो, आगे आता है हमारा घन यानी क्यूब, ठीक है जी। क्यूब क्या होता है, क्यूब छह वर्गाकार आकृति से बन मिलकर बना होता है और उसकी प्रत्येक जो भुजा होती है वो भी 90 डिग्री पर काटती है, ठीक है जी। घनाभ में क्या अंतर था, वो आयताकार आकृति से मिलकर बना होता है, ये वर्गाकार आकृति से मिलकर बनेगा, ठीक है जी। इसमें भी छह फलक होगी, जैसे एक ये होगी, एक इसके पीछे की, एक ऊपर की, एक नीचे की, एक इधर की और एक इधर की, ठीक है जी। इसके जो फॉर्मूले बनते हैं वो देखो। सबसे पहले आता है आयतन। आयतन क्या होता है, और जो ये सारी जो भुजाएं होगी वो क्या होगी, इक्वल होगी, क्योंकि वर्ग वर्ग की सारी भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है, ठीक है जी। तो आयतन जो होगा, घन का आयतन होता है हमारा भुजा का क्यूब, यानी कि भुजा का क्यूब क्या, यानी भुजा क्या मान ली हमने ए, यानी कि ए की क्यूब, ठीक है जी। और सेकंड जो फॉर्मूला आता है हमारा कुल क्षेत्रफल, यानी कि जो हमारा घन का क्षेत्रफल कितना होगा, सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, छः गुना भुजा का स्क्वायर। फिर घन का विकर्ण क्या होगा, अंडर रूट थ्री इंटू भुजा, यानी ए। जो चौथा फॉर्मूला बनता है आकृति का विकर्ण, यानी कि जो ये आकृति है, आकृति कौन सी है, वर्गाकार, तो आकृति का विकर्ण क्या होगा, under root two into A, A क्या है हमारी भुजा। आयतन के दो फॉर्मूले हैं, अगर सिंपल एक जब भुजा दी हो उस तरीके से निकाल ले, यदि आयतन हमें निकालना है घन का और हमें भुजा ना दी हो और क्या दे दो, वर्गीय पृष्ठ क्षेत्रफल दे दिया हो घन का, ठीक है, तो उस तरीके का क्या फॉर्मूला बनेगा, अंडर रूट वर्ग वर्ग पृष्ठ क्षेत्रफल बटे छः और इसका पूरे का होल क्यूब, ठीक है जी। या इसको ऐसे लिख सकते हैं under root S upon six whole cube, ठीक है जी। ये हो जाएगा हमारा घन। इसका स्क्रीनशॉट लेते रहो, उनको राइट डाउन करते रहो। आगे देखो तो दोस्तों आगे आता है क्या हमारा बेलन, बेलन यानी सिलेंडर, ठीक है जी। सिलेंडर देखो क्या होता है, एक आयत को उसकी एक भुजा के विपरीत चारों तरफ घुमाने पर प्राप्त त्रिविमीय आकृति बेलन होती है, ठीक है जी। जैसे मानने की बात है, कोई यहाँ पे देखो, ये हमने कोई आयत बनाया, ये बना लिया जी आयत, ठीक है जी, ये आयत हो गया हमारा। और इसकी किसी एक भुजा को पकड़ के हम यदि इसको घुमा दें तो हमें क्या मिलेगा, अगर मैंने ये वाली पकड़ ली तो इसको ये हमारे ऐसे ऐसे तो घूमेगी, ये इधर से ये ऐसे ऐसे, ठीक है जी, और ऊपर से भी इस तरीके से, और ये ऐसे, ठीक है जी। और फिर हम इसको ऐसे ऐसे मिला देंगे, तो जो ये इस तरीके की जो आकृति बनेगी ये क्या होगी हमारी बेलन, ठीक है जी। तो जो इसके जो फॉर्मूले बनते हैं वो देखो, इंपॉर्टेंट जो फॉर्मूले आपको जो याद करने हैं इनका आप स्क्रीनशॉट ले लो और मैं आपको समझाता हूँ ये कैसे हो गए, ठीक है जी। बेलन का आयतन क्या होता है? बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच। पाई की वैल्यू हमेशा कितनी होगी याद रखना, पाई होता है हमारा बाईस बटे सात, ठीक है जी, बाईस बटे सात। पाई की वैल्यू याद रखना बाईस बटे सात, ये वैसे तो ये क्वेश्चन में दी होती है, ठीक है जी। आयतन हो जाएगा बेलन का आयतन यानी वॉल्यूम हो गया पाई स्क्वायर एच घन इकाई। फिर आता है हमारा बेलन का वर्ग पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है जी, वो क्या होता है टू पाई आर एच वर्ग इकाई, ठीक है जी। और संपूर्ण क्षेत्रफल क्या होगा, two pi R H plus two pi R square वर्ग इकाई, ठीक है जी। ये इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम शॉर्ट में, two pi R into H plus R. और जो बेलन का जो आधार, मतलब ये जो आधार हो गया और ये ऊपरी सतह है, तो इसका अगर यदि हम इसका क्षेत्रफल निकालें तो उसका क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि ये क्या होता है हमारा, ये बनता है हमारा एक वर्त, ठीक है दोस्तों। तो वर्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है जी। ये फॉर्मूले है बेलन के, आप इनको अच्छे से देख लो और स्क्रीनशॉट ले लो। आगे देखो और तो दोस्तों नेक्स्ट आता है हमारा गोला यानी स्फीयर, ठीक है जी। इसके जो फॉर्मूले हैं, इसके तीन फॉर्मूले इंपॉर्टेंट होते हैं, आप इनको अच्छे से याद कर रखना, ठीक है। पहला फॉर्मूला क्या होता है, गोले का आयतन। गोले का आयतन कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है जी। आर क्या है, त्रिज्या, ठीक है दोस्तों, आर क्या है, त्रिज्या। पाई की वैल्यू पता है बाईस बटे सात, ठीक है। तो आयतन हो जाएगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब घन इकाई। और गोले का कुल क्षेत्रफल कितना होता है यानी area four pi R square वर्ग इकाई। और एक फॉर्मूला इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है, ठीक है, तो आपको इसी तरीके से इसको याद रखना। यदि हम यानी कि जो एरिया की क्यूब को अगर भाग करते हैं वॉल्यूम के स्क्वायर से, तो जो उसका मान कितना आएगा, छत्तीस पाई। पाई क्या होता है हमारा बाईस बटे सात, ठीक है जी। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और नेक्स्ट आगे आता है फिर हमारा अर्ध। तो दोस्तों नेक्स्ट क्या होता है हमारा अर्धगोला यानी हेमी स्फीयर, यानी कि जो पूरा गोला था उसको आधा काट दिया तो अर्धगोला हो गया। तो इसमें भी आर क्या है हमारी त्रिज्या है, तो अर्धगोले का जो आयतन होता है यानी कि जो पूरे गोले का उसका आधा कर दिया, यानी कि दो बटे तीन पाई आर क्यूब घन इकाई। इसका वर्ग पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई। और कुल क्षेत्रफल कितना होगा, थ्री पाई आर क्यूब, ठीक है दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लो। आगे आता है हमारा शंकु। आगे आता है दोस्तों शंकु। शंकु यानी कोण। कोण क्या होता है, एक समकोण त्रिभुज, कोई ऐसा एक समकोण त्रिभुज, त्रिभुज को उसकी ऊंचाई के उसकी ऊंचाई के परिवर्त घुमाने से बनी त्रिविमीय आकृति शंकु कहलाती है। जैसे कोई हमने शंकु वो बना दिया एक समकोण त्रिभुज, ये बनाया हमने समकोण त्रिभुज, ठीक है जी।
ये बन गया हमारा समकोण त्रिभुज, मान लिया ए बी और ये सी हो गया, ठीक है। जो इसकी ऊंचाई है वाली ए सी जो ऊंचाई है, इसको पकड़कर अगर मैं इसको घुमा दूं तो क्या बनेगा हमारा, बन जाएगा शंकु। यानी कि जब मैं इसको यहाँ से इसको पकड़ूंगा तो ये कैसे राउंड घूमेगी, ऐसे ऐसे, ठीक है जी। तो यानी कि ये ऐसे यहाँ जाएगी और जी ये त्रिज्या ऐसे मिल जाएगी और ये कैसी हो जाएगी इस तरीके से, ये बन जाता है हमारा शंकु इस तरीके से, ठीक है जी। ये ऐसे हमारी एक आकृति बनती है, यानी किसी समकोण त्रिभुज को, समकोण त्रिभुज को उसकी जो ऊंचाई के परिवर्त घुमाने पर बनी आकृति क्या कहलाती है हमारी, त्रिभुज कहला सॉरी शंकु कहलाती है, ठीक है दोस्तों। यानी शंकु क्या है, एक समकोण त्रिभुज को उसकी ऊंचाई के परितः घुमाने से बनी त्रिविमीय आकृति शंकु कहलाती है, ठीक है जी। जो इसके फॉर्मूले हैं इंपॉर्टेंट वो देख लीजिए। ये हमारा एक त्रिभुज हो गया, इसमें देखो ए ओ बी ये समकोण त्रिभुज, इसकी ऊंचाई को पकड़ के हमने इसके ऊंचाई के परितः अगर घुमा दे तो क्या बनेगी हमारी, बन जाएगी शंकु की आकृति। एल क्या है हमारी, एल है हमारी तिर्यक ऊंचाई यानी तिरछी ऊंचाई, आर हमारी त्रिज्या है, एच हमारी क्या ऊंचाई हो गई, ठीक है जी। जो इसके फॉर्मूले बनते हैं वो देखो। सबसे पहले जो तिरछी लंबाई यानी कि तिर्यक जो तिर्यक जो हमारी जो तिर्यक लंबाई होती है या ऊंचाई होती है, तिर्यक ऊंचाई, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, under root R square plus H square. और शंकु का जो आयतन होगा यानी वॉल्यूम क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है जी। और जो शंकु का वर्ग पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा, पाई आर एल, और कुल पृष्ठ क्षेत्रफल होगा pi R L plus pi R square, ठीक है। यह क्या हो जाएगा, pi R into L plus R, ठीक है जी। एक फॉर्मूला और बचता है आधार का क्षेत्रफल, शंकु के आधार का क्षेत्रफल क्या होगा, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं पांचवा, शंकु के आधार का क्षेत्रफल यानी एरिया क्या होगा हमारा, ये क्या होता है हमारा सर्कल ही तो बनता है, यानी कि वर्थ क्या होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है जी। ये हो जाएगा। ये टोटल शंकु के जो हमारे फॉर्मूले होते हैं इंपॉर्टेंट, इनको जो आपको याद रखना है, ठीक है। आगे आता है हमारा छिन्नक, नेक्स्ट आता है हमारा छिन्नक, ठीक है जी। छिन्नक क्या होता है, <clears throat> जैसे कोई हमारा पूरा एक शंकु है, अगर मैं शंकु को उसके आधार के समांतर तल से काट दूं, ठीक है जी, आधार के समांतर तल से काट देता हूं, तो जो नीचे वाला भाग बनता है छिन्नक, सॉरी जो शंकु का नीचे वाला भाग जो होगा उसको क्या कहेंगे हम, छिन्नक, ठीक है जी। शंकु शंकु के जो आधार के समांतर काटा गया काटा गया शंकु का नीचे भाग क्या कहलाता है हमारा, छिन्नक कहलाता है, ठीक है जी। ये एस इसकी इसकी भी छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई होगी, आर इसकी, ये यहाँ पे बड़ा सर्कल बना, यहाँ पे छोटा, तो स्मॉल यहाँ पे छोटे वाले की त्रिज्या आर होगी और बड़े वाले सर्कल की त्रिज्या कैपिटल आर होगी, एच होगी इसकी ऊंचाई। तो ठीक है, जो इसके जो फॉर्मूले बनते हैं वो देखो। सबसे पहले एच इज इक्वल टू क्या होगा, under root H square plus R capital R minus small R का होल स्क्वायर, ठीक है जी।
फिर आता है सेकंड हमारा छिन्नक का आयतन, इंपॉर्टेंट है, इस पे सिंपल ऐसे ही फॉर्मूले बेस क्वेश्चन आते हुए अभी तक आए हैं, ठीक है जी। तो इसका जो ये फॉर्मूला अच्छे से याद कर लेना, क्या होता है छिन्नक का आयतन, pi H upon three into capital R का square plus small R square plus R into R, यानी capital R into small R घन इकाई। फिर थर्ड आते हैं हमारा वर्ग पृष्ठीय क्षेत्रफल। वर्ग पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, pi into R plus capital R plus small R into S वर्ग इकाई, ठीक है जी। फिर फोर्थ फॉर्मूला जो आता है हमारा संपूर्ण क्षेत्रफल, यानी छिन्नक का संपूर्ण क्षेत्रफल, ये क्या होगा, पाई इंटू कैपिटल आर का स्क्वायर प्लस स्मॉल आर का स्क्वायर, उसके बाद plus R into capital R plus small R वर्ग इकाई। तो ये यहाँ तक हमारे छिन्नक के फॉर्मूले हो गए हैं, ये चार फॉर्मूले जो इसको आप अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इनको याद करो। एस हमारी क्या है, एस हो गई हमारी छिन्नक की तिर्यक, यानी कि ये तिरछी तिर्यक ऊंचाई या तिरछी लंबाई, सही है, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। तो ये हमारे छिन्नक के टोटल फॉर्मूले हो गए। नेक्स्ट जो दोस्तों ये हमारे जो फॉर्मूले हैं ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन क्वेश्चनों पे आजकल बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो ये फॉर्मूले हैं ना इन्हीं पे आजकल बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पेपर में, ठीक है। तो आप इनको बहुत अच्छे से याद करना, ठीक है। तो देखो पहला क्या है, जैसे कोई घनाभ है, घनाभ की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई में क्रमशः एक्स प्रतिशत, वाई प्रतिशत और जेड प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, तो घनाभ के आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। इस तरीके के ये जो ये तीनों जो फॉर्मूले हैं ना आपके, घनाभ, घन, गोला और अर्धगोला, इन सभी में यही फॉर्मूले लगेंगे, ठीक है जी। इन्हीं फॉर्मूले से हम सबके आयतन की जो भी वृद्धि होती है वो निकाल लेंगे। तो जो फॉर्मूला है हमारा क्या, x plus Y plus Z plus X Y plus Y Z plus Z X upon सौ प्लस एक्स वाई जेड बटे सौ का स्क्वायर और ये पूरा प्रतिशत, ठीक है जी। और जो हमारा सेकंड जो फॉर्मूला बनता है, यदि हमारा जैसे ही 20% की वृद्धि हुई, 20% की मतलब लंबाई में वृद्धि हुई, 20% चौड़ाई में वृद्धि हुई और 20% ऊंचाई में वृद्धि हुई, तो यानी जो लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई यदि बराबर है तो हमारे कौन सा फॉर्मूला लग जाएगा, हम इस फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, यानी कि three X plus three X square upon सौ प्लस एक्स क्यूब अपॉन सौ का स्क्वायर और प्रतिशत। या इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, वन प्लस एक्स अपॉन हंड्रेड की whole cube minus one into hundred प्रतिशत, ठीक है जी, हंड्रेड परसेंट। तो ये जो हमारा फॉर्मूले है ना तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हमारे घनाभ के लिए भी लगेगा, घन के लिए भी ये लगेगा, और हमारा जो स्फेयर हो गया, हेमिस्फेयर हो गया, ठीक है, इन सब के लिए हमारा ये यही फॉर्मूले लगेंगे। तो इनको आप अच्छे से याद कर लेना। और आगे देखो अब तो आगे हमारे आते हैं जो हमारे अनुपात वाले, अनुपात पे जो अनुपात बेस जो क्वेश्चन आते हैं ना, उन वाले के जो फॉर्मूले होंगे ये हो गए, जैसे गोला, अर्धगोला और घन। घन यदि इनके हमें रेशो के जो हमारे क्वेश्चन बनते हैं, जैसे अनुपात और त्रिज्या का, या जो जो हमारा गोले का आयतन और त्रिज्या का अनुपात के फॉर्मूले होंगे, ऐसे ही अर्धगोले और अर्धगोले का हो गया, घन घन का हो गया और घनाभ का, ठीक है। तो इस तरीके के जो क्वेश्चन है हमारे, उन जो हमारे जो क्वेश्चन हो गए उनमें कौन से फॉर्मूले यूज करेंगे, ये वे है। यदि हम जो आयतन और त्रिज्या का जो संबंध निकालते हैं तो होगा हमारा वी प्रपोजनल आर क्यूब, ठीक है जी। एक होता है हमारा, यानी ये क्या हो गया हमारा एरिया, जो यानी क्षेत्रफल समानुपाती होता है किसका, त्रिज्या के स्क्वायर का। इसी प्रकार तीसरा जो होता है आयतन का स्क्वायर, जो आयतन का जो वर्ग है वो समानुपाती होता है क्षेत्रफल के घन के, ठीक है जी। यह इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं वी प्रपोजनल ए ए की पावर थ्री अपॉन टू, या इसको हम कैसे लिख सकते हैं A proportional V to the power two upon three, ठीक है जी। एक आता है बेलन में त्रिज्या और ऊंचाई का संबंध भी, इस पर भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। यानी कि जो हमारे जैसे बोल देते हैं किसी बेलन के जो हमारा मान लिया क्या हो गया एरिया, यानी कि क्षेत्रफल समान है, तो उसमें हमारी जो जो हमारी त्रिज्या और ऊंचाई का जो रेशो वाले जो क्वेश्चन बनेंगे इस फॉर्मूले से कर लेंगे, ठीक है जी। जैसे यानी कि ऐसे वाले बनते हैं R one upon R two, और ये हो जाएगा हमारा क्या H two upon H one, H two upon H one, जो ये यहाँ से मतलब ये इसका रिजल्ट निकलता है। इस तरीके के जो हमारे क्वेश्चन हो गए हम इन फॉर्मूले से कर लेंगे। तो ठीक है दोस्तों, थ्री डी के हमारे ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे जो हमने आपको ये करा दिए हैं। तो आप इन सभी फॉर्मूलों का स्क्रीनशॉट मैंने आपको बीच बीच में टाइम दिया है लेने का, इनका भी स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। और आप इन सभी को याद कर लेना अच्छे से, इनको इनकी फॉर्मूलों के जब भी आप Mensuration पढ़ो ना, इन सारे फॉर्मूलों को एक बार रिपीट कर लिया करो और उसके बाद क्वेश्चन लगाना स्टार्ट किया करो। इन जितने भी मैंने फॉर्मूले टू डी के भी और थ्री डी के भी लिखवाए हैं, आप इनके नोट्स बना लो, अलग एक कॉपी में इनको लिख लो, ठीक है। कल से हम आपको Mensuration के क्वेश्चन कराने स्टार्ट कर देंगे। और दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप हमारे जो web study channel, web study channel जो है हमारा VAP STUDY POINT चैनल जो यूट्यूब यूट्यूब पे हमने नया चैनल बनाया है अभी, ठीक है, आप इसको बहुत ज़्यादा फैलाएं और वीडियो को हमारे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ठीक।